आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ एक मॉडिफेड बजाज विक्रांद वीवन फाइज जिसको स्क्रामने स्टाइल में कस्टमाइज किया है सेम स्टाइल के मॉडिफेशन पहले मेरे यूट्यूब चैनल में पहले अप्लोड हुआ है तो सेम स्टाइल में ये भी बाइक बनी है लेकिन इंडिया में बनी है वो जो बाइक मैंने पहले अप्लोड के थी वो अर्जेंटिना या कोई बहार की कंट्री मना था पर ये वाली बाइक हमारे चैनल के एक सब्सक्राइबर ने बनाई है सेम उस बाइक को देखे तो देखे ये वीडियो भी आप सभी लोग को बहुत पसंद आने वाला है क्योंकि काफी अच्छी ये एक स्क्रैमलर बनी है तो चलिए आपका टाइम वेस नहीं करता हूँ देख लिजिए पहले ये बाइक लेट्स पिकिन दे वीडियो ये एक मॉडिफाइट बजाज विक्रांद वीवन फाइट जिसको यहां पर देख सकते हैं क्रामलर के स्टाइल में कस्टमाइज किया है और इस बाइक को मॉडिफाइक किया है कंटी साइट कस्टम और आप लोग उनका वर्क देख सकते हैं कि कितना ज्यादा मस्ट वर्क है यह बाइक जैसे मैंने आपको पहले भी वीडियो को स्टाइटिंग बता कि यह बाइक सेम स्टाइल के अलड़ी अप्लोडडेड है और हमारे चैनल के विवर हैं यह कंटी साइट कस्टमाइज किया है और आप लोग देख से यह बाइक कितनी ज्यादा बेडिफू लग रह जाता है जो कि आप लोग इस वीडियो में देखी पा रहे हैं, अगर मैं बात करूँ इस बाइक में बहुत सारे शीज़े नहीं की गई है लेकिन changes में सबसे पहला जो चीन जाता है वो है इसका पीछे का frame इसका पीछे का frame देख सकते हैं थोड़ा से short किया है और थोड़ा से पीछे सा lift किया गया है देख सकते हैं किस तरह से lift किया और पीछे में जो integrated tail lamp है जो इदम seat के बीचो बीच लगा था वो भी देखने में बहुत जादा अच्छा लग रहा है फ्रंट के headlight portion देखिए यह भी change किया गया है एक aftermarket head lamp यहां पे लगाया गया है और काफी अच्छे से जो पीछे का lift हुआ पोरिशन यह देखने में बहुत जादा अच्छा लग रहा है जैसे देख पार है टायर और जो frame की बीच में जो gap आ रहा है वो काफी जादा यहां अच्छा देखने में लग रहा है उसके लावा इस बाइक का जो handlebar है वह भी change किया काफी white handlebar है और आप लोग देख सकते हैं इस side profile से गारी को देखिए गारी का side profile भी बहुत जादा अच्छा है इस बाइक का exhaust video आपको वीडियो को last में सुने मिल जाएगा तो miss मत करेगा इ side mirrors दे सकते हैं किसे side mirror inverted position में लगाया है तो उसको चलाने में कितना comfort लगता होगा look के मामले में और भी ज्यादा अच्छा लगता होगा उसके अलब बात कुर इसके fenders जो की front and rear के दोनों ही fender को छोटा कर दिया गया है यहां पे stock fender ही लेकिन थोड़ा सा यहां पे short कर दिया ग पीछे का देखे सकते हैं जो fender है उसके उपर ही आप नमबर पेड होल्डर भी रखा गया तो यह भी है का आप सभी लोगो मेरे को लगता शायद अच्छा एक idea होगा अगर आप लोग डिजाइन करना चाहते हैं तो कुछ इस style में definitely करवा सकते हैं जो इस bike अगर मैं थोड़ इस comment section में बता सकते हैं और इस तरह की bike seriously मतलब आप अपने ज्यादा pocket में खर्चा भी न लगता है क्योंकि बजाज विकरांद का जो fuel tank है वो अलड़ी काफी बड़ा है वो आप लोग देख पा रहे हैं काफी बड़ा है इसका fuel tank काफी heavy duty fuel tank है और इसका side panel भी ना काफी अच की थी ना उस चलते परसंद नहीं थी लेकिन अगर थोड़ा भूत आप changes करेंगे तो आपकी बजाज विकरांद V15 भी और भी ज्यादा अच्छी देखने में लग जाए जो कि आप लोग खुदी देख पा रहे हैं एक normal सी विकरांद V15 और इसमें कितना ज्यादा difference है look के मा और चलाने में भी इस बाइक को काफी ज़्यादा मजा आएगा इस बाइक काफी ब्लू कलर का है और आप लोग देख सकते हैं कि इस तरह से इसका एक overall कस्मेशन यहां पे किया गया है तो दोस्तों आप सभी लोग को कैसा लग रहे है ना प्लीज आप सभी लोग यह इस motivation द देना सपोर्ट कर दीजेगा अगर आप मोटो महल फैमले से बिलॉक करते तो प्लीज कर दो यार लाइक बिल्कुल फ्री है एक सेकंड ने लगता करने में कर दो अच्छा लगेगा और कमें शेक्शन में आप लोग प्लीज बताना आप से भी लोग को यह मॉडिफाइड ब झाल